बिहार में शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण का नोटिफिकेशन जारी हुआ है और आप लोगों को पता ही है कि 7 दिसंबर से आप लोगों की परीक्षा हो रही है और 3 से 14 नवंबर के बीच बीच में आप लोगों को आवेदन करना होगा। इसके लिए डिटेल में नोटिफिकेशन अभी बिहार शिक्षा विभाग जो है जारी कर ही, बीपीएससी जारी कर ही देगा। अब मैं आप लोगों को एक बात बताता हूं कि इसके लिए आवेदन कौन कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या है, ये सब तो वीडियो आप लोग देख ही चुके हैं, मैंने चैनल पर वीडियो बना के डाला था, नहीं देखा है तो आप लोग जाकर के देख लीजिएगा, अभी चैनल पर वीडियो सेक्शन में जाकर के आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा। अब मैं आप लोगों को इस वीडियो में बात करने आया हूं कि को इसकी जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा, दोनों चीजों पर बात करूंगा। मैं पहले एग्जाम पैटर्न पर बात करता हूं। मेरे सामने ये जो नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन खुला है, खुला हुआ है बीपीएससी के प्रथम चरण का। जो पहले वैकेंसी निकली थी उसका जो एग्जाम पैटर्न है, सेम एग्जाम पैटर्न अब भी रहेगा। वो एग्जाम पैटर्न ये है कि आप लोगों को 6 से 8 के लिए भी, 9 से 10 के लिए भी, 11 से 12 के लिए भी दो अलग अलग चरण में भर्ती पेपर होंगे। एक चरण होगा कॉमन पेपर होगा। जैसे बिहार में क्या हुआ था कि एक दिन सबका कॉमन पेपर एग्जाम ले लिया था, ठीक है। कॉमन एग्जाम में आप लोगों को दो भाग होंगे। एक भाग में आप लोगों को एक सौ शुरू के 25 प्रश्न जो है वो अंग्रेजी भाषा के रहेंगे और जो दूसरा भाग होगा इसमें आप लोग हिंदी, उर्दू या बांग्ला जो भी भाषा आप चुनेंगे उसके 75 प्रश्न होंगे। इन 100 प्रश्नों में से आप लोगों को न्यूनतम 30 प्रतिशत अंक लाने होंगे, न्यूनतम 30 प्रतिशत 30 नंबर जो है लेकर के आने होंगे आप लोगों को, और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी नहीं होंगी। अगर आपके 30 नंबर 100 में से नहीं आते हैं तो आप इस भर्ती से बाहर हैं। ये हो गया भाषा वाला। भाषा वाले बाद के इसके बाद जो है आप लोगों का 9 से 10 और 6 से 8 और 11 से 12 के लिए 120 नंबर का जो है वो एक पेपर होगा। 120 नंबर वाले पेपर में भी आपके दो भाग होंगे, 2 घंटे का पेपर रहेगा ये भी, और इसमें दो भाग होंगे जिसमें के शुरू के 80 प्रश्न आपके जो होंगे वो विषय से होंगे। जो भी विषय आप लोग चुनते हैं, हिंदी, बांग्ला, उर्दू, सामाजिक, गणित, विज्ञान, अंग्रेजी, फारसी, अरबी, संस्कृत, जो भी आप लोग चुनते हैं उसके 80 प्रश्न रहेंगे। और जो 40 प्रश्न है वो आप लोगों के जनरल जो कॉमन सेक्शन है उसके रहेंगे, जिसमें कि आप लोगों का प्राथमिक गणित होगा, सामान्य जागरूकता होगी, सामान्य विज्ञान होगा, राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और भूगोल होगा। इनमें से आप लोगों को 40 प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसके लिए सिलेबस आप लोगों के लिए बहुत आसान है ढूंढना, क्योंकि पेपर आपके पहले हो चुके हैं, उसके आधार पर आप लोग देख सकते हैं कि क्या प्रश्न पूछे गए हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं। ये जो 40 नंबर का तो बहुत बढ़िया तैयारी आपकी हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे विषयों के एग्जाम हुए हैं, उन सारे विषयों में 40-40 कॉमन सेक्शन के रहे ही हैं। तो 40-40 प्रश्न अगर आप उठाओगे तो लगभग 20 विषयों पर आप लोग आप लोगों को 20 चौक अस्सी लगभग 800 प्रश्न इसके मिल जाएंगे। वो बहुत बढ़िया से आप लोग तैयार कर सकते हैं उसको। अब ये जो बात रही इसकी कि ये वाला जो 80 नंबर है इसका सिलेबस क्या होगा, वैसे इन्होंने लिखा हुआ है कि जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का जो एस्टेट का पाठ्यक्रम है वो, या फिर एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम है, इन दोनों के आधार पर आपको अपनी तैयारी करनी होगी। पर परीक्षा में जो प्रश्न है वो एस्टेट के पाठ्यक्रम से थोड़ा सा और ज्यादा आए हैं, क्योंकि इन्होंने लिखा हुआ है कि इनका जो लेवल होगा ना, इसका लेवल, इसका स्तर जो है, आप जिस अर्हता के आलोक में दे रहे हैं, जो 9 से 10 का अध्यापक बनना चाहता है उसको ग्रेजुएशन के आधार पर दे रहा है तो ग्रेजुएशन का सिलेबस, जो 11वीं 12वीं का अध्यापक बनना चाह रहा है वो पोस्ट ग्रेजुएशन के आधार पर दे रहा है तो पोस्ट ग्रेजुएशन का सिलेबस, इसके आधार पर पेपर बना है। आप लोग इसका निर्धारण कर सकते हैं वैसे बहुत आसानी से, लेकिन मैं आप लोगों को इसके लिए दो सलाह दूंगा इस सिलेबस को बनाने के लिए। ये सिलेबस थोड़ा सा आप लोगों को अपने आप बनाना पड़ेगा। कैसे बनाना पड़ेगा? आप लोग क्या करेंगे कि जो एस्टेट का पाठ्यक्रम है वो खोलिएगा सबसे पहले। एस्टेट की वेबसाइट पर जाकर के देखिएगा। आप लोगों को अगर एस्टेट की वेबसाइट खुल जाए तो, क्योंकि कभी-कभी एस्टेट की वेबसाइट खुलती है, कभी नहीं भी खुलती है। एस्टेट आप सर्च करेंगे और एस्टेट की वेबसाइट अगर खुल जाती है, ये वाली, हाँ नहीं खुल रही है मैंने आप, लेकिन आप लोग निराश मत होइएगा। आप लोग ना एस लिखिएगा बिहार एस्टेट, बिहार एस्टेट सिलेबस और अड्डा 24/7 लिख दीजिएगा, तो ये adda247 का पूरा का पूरा पेज खुल के आएगा। यहां मैंने आप लोगों के लिए सिलेबस आग खुल करके आ जाएगा। देखो यहां चाहो तो आप अड्डा की वेबसाइट पर जाकर के लेटेस्ट टीचिंग जॉब में बिहार स्टेट नोटिफिकेशन, फिर बिहार स्टेट सिलेबस पर जाकर के देखोगे तो वो जो अभी वेबसाइट नहीं खुल रही है बिहार की, यहां से आप लोगों को प्रॉपर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। नीचे जाकर के हमने आपको हर एक विषय की पीडीएफ लगा दी है आप लोगों के लिए। जैसे कि आप लोगों को हिंदी का देना है तो हिंदी की पीडीएफ सिलेबस की यहां मिल जाएगी आप लोगों को। इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को ये सिलेबस खुल करके आ जाएगा ऐसे, ठीक है। तो आपको यहां ये सिलेबस जो दिया हुआ है, कुछ सिलेबस ये वाला है और थोड़ा सा इसका लेवल आप लोगों का लगभग 70% सिलेबस तो ये है, 30% सिलेबस इससे और अतिरिक्त भी पूछा है, थोड़ा सा लेवल बढ़ा के पूछा है। ये आप देखने के लिए अड्डा पर जो है आ, हमारे इसी चैनल पर आपके लिए डिटेल में नोट आ, हर सिलेबस की हर एक हर एक सब्जेक्ट की जो है हमने वीडियो 2023 का जो नोटिफिकेशन पहले वाला आया था उसके लिए भी बनाई थी। दोबारा भी आप लोगों को जल्दी ही वीडियो दिख जाएंगी हर एक सिलेबस की अलग अलग से। तो ये हुआ। दूसरा, आप लोग चाहें तो पेपर भी खोल के चेक कर सकते हैं। मैं आप लोगों को एक बार बता देता हूं पहले, सारे के सारे Sanskrit, English, mathematics, science, social science, Urdu, Bangla, सबके सिलेबस यहां लगे हुए हैं। अपना अपना सिलेबस खोल के आप लोग देख लीजिएगा। तो कॉमन सेक्शन के लिए आप लोगों को जो पेपर अभी अवेलेबल है, बीपीएससी की वेबसाइट पर पेपर अवेलेबल है। आपको क्या करना चाहिए, बीपीएससी की वेबसाइट पर जाएंगे और पेपर हुआ था 25-26 अगस्त में लगभग, तो यहां अगस्त में जाकर के आप लोग नोटिफिकेशन खोल के देखेंगे, लगभग 27 अगस्त को इन्होंने सारे के सारे पेपर डाल दिए थे।
27 अगस्त में अगर आप लोग जाके देखोगे, ये देखो ये रहा है, सारे के सारे पेपर अवेलेबल हैं। 26 अगस्त को यहाँ जो है सारे के सारे पेपर अवेलेबल हैं। जिस भी विषय में आप लोग आवेदन किया है उसका पेपर खोलिएगा। जैसे मैं आपको बताऊं कि किसको हिंदी का एग्जाम देना है, ये हिंदी का सिलेबस, हिंदी का पेपर खोलेंगे, पेपर खुल के आ जाएगा। तो 40 प्रश्न कॉमन रहेंगे। इसके बाद आप लोगों को फिर 40 से आगे इकतालीसवें प्रश्न से आपको हिंदी के प्रश्न दिखाई देंगे। तो हिंदी के प्रश्न देख करके और स्टेट का सिलेबस देख करके अपना अपना ये रहा 41 से लेकर के जो आपके आगे 120 तक के प्रश्न हैं, इन प्रश्नों को और एस्टेट का सिलेबस आप लोग देख करके दोनों का मिलान करते हुए आप लोग आकलन करते हुए आगे बढ़ के अपनी तैयारी करना शुरू कर दीजिएगा। और विशेष बात यह है कि आप लोगों के लिए हमने बैचेस भी चला दिए हैं। सिलेबस एग्जाम पैटर्न तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। एक बहुत खास बात इसमें जो रह गई वो ये कि नेगेटिव मार्किंग होगी। पहले नेगेटिव मार्किंग को लेकर के नोटिफिकेशन जब जारी किया गया था, इसमें कहा गया था कि आप लोगों को नेगेटिव मार्किंग भी होगी और इसमें न्यूनतम आप लोगों को जो एलिजिबिलिटी है, न्यूनतम अंक लाना अनिवार्य है। 40% अंक सामान्य वर्ग के लिए, जो बिहार के बाहर के लोग हैं या बिहार में भी सामान्य वर्ग के लोग हैं, उन्हें 40% अंक लाना अनिवार्य है 120 में से, ठीक है। लगभग 48 अंक जो है वो लाना अनिवार्य है। और जो पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार हैं उनको 36.5% अंक लाना न्यूनतम अनिवार्य है और बाकी के लिए 34% है और महिलाओं इत्यादि को, दिव्यांग अभ्यर्थियों को 32% अंक लाना अनिवार्य है। और इसके अतिरिक्त आप लोगों को नेगेटिव मार्किंग भी जो है यहाँ लिखा हुआ है कि हर एक प्रश्न के लिए, गलत प्रश्न के लिए नेगेटिव मार्किंग भी होगी, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग एक चौथाई होती है जैसा कि यहाँ है, लेकिन आप लोगों को बाद में नोटिफिकेशन जारी करके ये कह दिया गया था कि नेगेटिव मार्किंग हम हटा देते हैं। इस बार हटाएं या ना हटाएं ये इनके ऊपर निर्भर है, परंतु आप ये मान करके चलिए अभी जब तक नोटिफिकेशन में क्लियर नहीं होता नेगेटिव मार्किंग रहेगी और न्यूनतम अंक जो है वो 40% लाना अनिवार्य रहेगा। तो यहां से ये बात हो गई है, सिलेबस बता दिया, एग्जाम पैटर्न बता दिया मैंने आप लोगों को। अब तैयारी अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ के करना चाहते हैं तो आप लोगों को क्या करना होगा, अड्डा की वेबसाइट पर जाओ। हमने 6 से 8 के लिए अड्डा की वेबसाइट डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से भी आप लोग जा सकते हैं। अड्डा की ऐप पर जाकर के आप लोगों को यहाँ ऑल कोर्सेज, ऑल कोर्सेज में हमने सारे बैच बनाए हैं और आज बैचेस पर स्पेशल ऑफ भी रखा है, सबसे कम डिस्काउंट रखा है आप लोगों के लिए, सबसे ज्यादा डिस्काउंट रखा है, सबसे कम प्राइस में आप लोग देख सकते हैं। यहाँ गवर्नमेंट जॉब एग्जाम में टीचिंग, टीचिंग का जो है 6 से 8 के लिए आप लोग इन पर इन बैचेस को देख सकते हैं। 6 से 8 वाले बैचेस आप लोगों के लिए यहाँ है, देखो जिन जिन विषयों के हैं 6 से 8 का यहाँ ये रहा। और इसके अतिरिक्त आप लोगों को, अगर आप लोगों को 6 से 8 में भी जाना है, 6 से 8 का भी एग्जाम देना है, 9 से 10 का भी देना है, 11 से 12 का भी देना है, तो आप लोगों को महापैक लेना चाहिए। महापैक का सबसे कम प्राइस रखा है, बिहार का महापैक जो है वो यहाँ उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए दिख रहा होगा, पर एक कोड यूज करना है आप लोगों को Y321। ये Y321 code ध्यान रखना। इस कोड से आप लोग एक बार ध्यान से मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूं। ये कोड अप्लाई करेंगे तो ये, ये कोड अप्लाई करते ही आप लोगों को Y321 apply करते ही ये जो आप लोगों को उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए दिख रहा था वो घट करके अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ उनतालीस रुपए हो गया है। लगभग सत्रह सौ रुपये, साढ़े सत्रह सौ रुपए में आप लोगों को छह महीने के लिए इसमें छह से आठ की क्लास भी मिलेगी, नौ से दस की मिलेगी, ग्यारह से बारह की भी मिलेगी। तो देर मत कीजिएगा, तैयारी शुरू कीजिएगा। बाकी आप लोगों को जो भी सहायता चाहिए अड्डा की एप्लीकेशन पर जाकर के आप लोगों को या चैनल पर जाकर के आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी। नमस्ते, धन्यवाद।